एक आदमी रोजा रगता था नदी में पांच मर्तवान आता था तो लोग कहते देए भया ती क्या अतला नहीं गुसल करोई थी वो बीमारी शुक नगी वहला भया मुख बीमारी नहीं नहीं इसे मुख गर्मी बहुत लागो जब तक हम गुसल नहीं करते हमको चैन नहीं मिलता है असुन मोर चार रोजा है गई आज नदी में डूपकी लगाए गोता लगाए नदी से बाहर निकल जाए दीन में पांच मर्तवा नहता था वो नहता नहीं था एक दिन पकड़ा गिया वो डूपकी लगा के पानी पीता उसको प्यास लगती थी ना वो डूपकी लगाता तक पानी पी करके बाहर निकल जाता था एक बार डूपकी लगाया पानी पीने के लिए मूँ जो खोला टेंगरा मचली मूँ में बुश गई तब पता चला कि ओ रोजा नी राखो है रोजा राके पानी पी ओ इसलिए मेर वे बच्चों मेरे नौजवानों ये रमजान का महीना बड़ा मुबारक महीना है रहमतों का महीना है बरकतों का महीना है ये मस्जिद का जलसा है इस धर्ती पर सबसे पहला अल्ला का घर खान een काबा है । इन्ना अव्ड़ बैतियों वो दिया लिन्नास लल्लजी बिबग्कता मुबारकां वहुदलीलालमीन ल्ला का सबसे पहला गर खाने काबा ख़ूने काबार खथरत आदम अलिशलाम जन्नस से आए अल्ला ने हुकम दिया मेरा आदम मेरा घर बनाओ ख़रत जिबराईल अमीन अले शलात वलतस्लीम तश्रीफ लाए खाने काबा की बुनियाद रखी गई और खाने काबा के ठीक सामने पहले आसमान में भी अल्ला का ये घर है जिस घर का नाम है बैत-ुलमामूर उस घर के फिरिष्टे तवाफ करते हैं तूफाने नूँ आया खाने काबा की दीवारे गिर गई हदरत इबराहीम अले सलाम को हदरत इसमाईल अले सलाम को अल्ला ने हुकम दिया मेरे इबराहीम मेरे घर की तामीर करें मेरे घर के क्या करते हैं कि मुरम्मत करें حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسمائیل علیہ السلام बाप भी पैगंबर बेटा भी मज़धूर बना बाप मिध्थरी बना ऑग अऑ फ्रोबान जाओ حضرت اسمائیل علיہ السلام गारा बना बना कर देते थे पत्थर उठा उठा कर ला कर देते थे حضرت ابراہیم عل taco اسلام خانہ کعبہ کی दिवारों को मुरमत कर रहे रहे ते चुनाई कर रहे बाल्यव का 거 अपने हाथों से خانہ کعبہ की तामीर करी हिजरत का हुकम होगी ऐब आप मक्का छोरे मदिना जाये अधरते अबुय कर सिद्धीक 拐दी रबाता नुअ के साथ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچے قربان جائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر پڑی एक زمین पर तो आपने पता पता किया कि पूछो पता करो ये जमीन किसकी है ये जमीन भूलो भाई तो पता ये चला कि दो यतिम बच्चों की जमीन है जिसका नाम सहल सोहल है बाप नहीं है बाप इंतकाल कर गया चचा है तो आल्ला के रसूल इर्शाद फर्माते है कि चचा को भी बोलाओ उन दो यतिम बच्चों को भी बोलाओ पुरवान जाओ मुसल्मानों मस्जिद क्या प्यारी जगह है कितनी अच्छी जगह है मैं आपको बता नहीं सकता हूँ अल्ला के रसूल तश्री फर्मा है एक सहाबी आया का या रसूल लाद दुनिया में सबसे अच्छी जगह कौन सी है अल्ला के रसूल खामूश थे जिबराईल आ गिया हदरत जिबराईल से अल्ला के रसूल ने पूचा जिबराईल दुनिया में सबसे अच्छी जगह कौन सी है तो हदरत जिबराईल ने का या रसूल ला मुझे पता नहीं या जाए अल्ला से पूच हदरत जिबराईल गए अल्ला से पूचा या अल्ला दुनिया में सबसे अच्छी जगा कौन सी है तो खाली के काईनात ने इर्शाद फरमाया रब कावा ने इर्शाद फरमाया जिबराईल जाओ मेरे महभूब से जाकर कहतो दुनिया में सबसे अच्छी जगा मस्जिद है सबसे अच्छी जगा मस्जिद है सबसे प्यारी जगह मस्जिते हैं सबसे खुबसूरत जगह मस्जिते हैं सबसे बुरी जगह बाजार है दो बच्चे भी आए दो यतिम बच्चे भी आए चचा भी आया तो ला के रसूल इर्शाद फरमाते है यह जमीन तुम्हारी है तो बेचोगे, कि आप क्या करेंगे, खेती करेंगे, नहीं खेती नहीं करेंगे, इस जमीन पर हम अल्ला का घर बनाएंगे, तो खुर्बान जाईए वो शखसे कहने लगा, या रसुल आल्ला, ये जमीन को अगर मैं बेच दू, आप पैसा देंगे मुझे, चांदी मिलेगा, सोना मिलेगा, नोट की गड़ी मिले गया, लेकिन या रसुल आए तो खतम हो जाएंगे, नोट खतम हो जाएगगा, पैसा खतम हो जागा, सोना चांदी खतम हो जाएगा, आप इस जमीन पर मस्जिद बनाईए, हम इसका बदला अपने आल्ला से लेंगे, सुभान बदला जो तैय हुई, मजमें मैंसे एक सहाबी खड़े हुए, उन्होंने का या रसुल आल्ला जो मस्जित की जमीन की कीमत तैय हुई है, उस कीमत को मैं अकेले आदा करूँगा, अरे सुभानल्ला बोलद मुसल्मानों, जानते वो कौन खुशनसीब सहाबी रसूल थे, हदरत इतने लोगे हिस्दा लेंगा, हाद उठाएए, मैं दुआ करूँए, इन्शालला, अलहम्दलिल्ला, बस पांच मिनट का वक्त रह गिया है, सोचिये का मत, अल्ला के रास्ते में खर्च करने में कभी मत सोचिये गए, एक बाद याद रखिएगा, हदीस में आपको सुनात आँ, अल्ला के रसूल निषात फिर्छाद फर्माया, बखील, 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 चाने ना, चाने न, चार क्वाल्टी है, बखील, को तो भिल, कंजर, קंजूस, मक्षीचूस, बखील जन्नत में नहीं जाएगा, शहाबा नर्जा किया, या रसुलल्ल dram अगर वो न जन्नत में नहीं जाएगा दूसरे सहाबी ने का या रसुल अल्ला अगर वो रोजा रखने वाला हो तो मुस्तफाई काइनात में इर्शाद फर्माया जितना रोजा रखना हो रखले अगर वो बखील है अगर वो कंजूस है वो जन्नत में नहीं जाएगा तूसरे सहाबी ने मैंने तुम्हें दौलत दिया, माल दिया, पैसा दिया, खर्च करो, तुम खर्च करते रहोगे, हम तुम्हें देते रहेंगे, अगर तुम रोक लोगे, तो हम भी रोक लेंगे, तो पता ये चला, कि जो सखी है, अल्ला से करीब है, जन्नत से करीब है, जहन्नम से दूर है, ज नोर मस्जित मुहमदी के लिए मुझे पांच आदमी चाहिए बड़ी तेजी के साथ सोचिए कमध मैं आपके लिए निशालला पांच दुआ कर दूँगा निशालला पांच अदमी चाहिए पांच हजार रुपे देने वाले है कोई पहला शख्स अपने माबाब की सालो सवाब की नियसे शाबान अलमुजब का बरबरा मुबारक महीना है रमजान के महीने के इस्तकबाल करने की नियसे इन्शालला पांच हजार रुपए अपने माबाब की सालो सवाब की नियसे नूर-े-मुहमदी मजजीद के अंदर मतावून करने वाला पहला कोई नौजवान पहला कोई सखी है मेरा भाई, मेरा दोस्त, मेरा साथी जो अपने माबाब की इसालो सवाब के नियस से मजजीद बना दो है कोई पहला नौजवान मेरा भाई, पाँच हजार रुपए देने वाला एक आठमी कोई तयार हो जाए कि हज़रत मेरी मां तो नहीं है बाप तो नहीं है, ए देखिए हमारे हज़रत तयार हुए मुझाही दालम भाई जनाब भाई मुझाही दालम साथ टुपा मारी मास्टर कैसर साथ मास्टर कैसर साथ